हम लोग ABCD पढ़ रहे थे वही रिजिनिंग का जो अलफाबेट पढ़ रहे थे ठीक है उस पे हमने अभी तक जीतना पड़ा है उसी से रिलेटेट कुस क्वेस्चन आज हम लोग साल करें तो चलिए आज का देखते हैं देखें यह तो पिछले क्लास का ही है सब हम लोग सबक अब आज देखा जाए कि आज हम लोग क्या करों है ठीक है आज यह प्रस्म यह है कि जैसे यह देखें यह लिखा है क्या B B-5 ृक्वल टू क्या आए जीसे B की वैलु क्या होती है दो वी लेकिन 2 से तो पाठ जाएगा नहीं और वी का ही न मंपर इंग होता है क्या हमने आपको बताएगा है था 28 क्योंकि 26 में अड़ कर दिया जाता है अब देखे 28 से 5 चला जाएगा अब क्या आ जाएगा 23 और 23 का मतलब क्या होता है यह सब लिखने के तरीके हैं आप इसको डारेक्ट लिखेंगे यह सब लिखना नहीं है वहाँ पर मतलब यह समझने के लिए है यह होगा इसको और पास लिख देते हैं मतलब B-5 इक्वल टू अब कैसे आया है वह मैं बता जाहूं ठीक है ऐसे ही आप इसको भी देखें जैसे यह क्या है आई प्लस 17 ठीक है आई का नमबरिंग कितना होता है बताएए याद है 9 और आई क्या हमने नमबरिंग क्या उपर लिख गया हूं 9 और 17 जोड़ यह क्या जाएगा 17 तिमभीस है 26 और 26 का मतलब क्या आएगा Z अब समझ में आ रहा है नहीं तो तो यह जो नमबरिंग हम देख रहे हैं इसमें कहां से लिफ ठीक है राइट से नहीं अगर आई प्लस 17 का मान आपको समझ में आ गया है तो आई-17 बता दीज़िए अब देखें आई की नमबरिंग क्या होती है 9 लेकिन 9 से तो 17 जाएगा आई को एक चीज और लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं इसमें 20 जोड दीजिए यानि 35 भी लिख सकते हैं ठीक है और 35 में से 17 चला जाएगा क्या आएगा 18 और 18 किसका होता है यानि i-17 का मतलब हो है क्या आड बात समझ में हारी कैसे निकलता है ठीक है अगर इतना आपको समझ में आगया है अब इसके आगए देखते हैं यह T प्लस T क्या होगा अब देखें टी कमान कितना होता है 20 ती क्या होता है 20 यानि कितना आगया यह 40 आप 40 तो नंबर किसका आएगा 40 में से अगर हम माइनस यह माइनस कर देखिए 26 ती क्या आजाएगा 14 आएगा कि नहीं 14 आएगा और 14 किसका होता है यान का यानि T प्लस T इक्वल टू आप डारेक्ट लिख सकते हैं यान ठीक है यह हो गया इसका कि मतब कैसे हम निकाल लें वह नहीं हाल लिका ठीक है ऐसे बताएगे यह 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 हैं फाइब नहीं यह क्या होता है नंबर में 19 इसका भी 19 यानि यह कितना आजाएगा यह 38 अब 38 को हम कैसे निकालेंगे इसमें 26 गटा देंगे तो यह क्या आजाएगा 12 और 12 किसके होता है यानि यस प्लस यस इक्वल टू यह लाएगा इसका उप्योग होगा प्रस्णों को हल करने के यह प्रस्ण ऐसे भी आते हैं कैसे हम समझेंगे कि एक अगला कैसे आएगा ठीक है अगर इतनी बात आपको समझ में आ गई है तो वी प्लस वी बता दीजी वी क्या क्या होता है 22 22 होता है 22 प्लस 22 कितना हो जाएगा यह 44 लेंग 44 तो किसी के होता नहीं है तो इसमें 26 घटा दीजी कितना आएगा यह 18 आएगा 18 ही तो आएगा 18 आएगा और 18 किसके होता है आर यानि वी प्लस वी इकवल टू आर और यह तो समझ में आगए ठीक है ऐसे ही देखिए दी प्लस टू इकवल टू क्या लिखेंगे अब बता दीजिए L प्लस 20 क्या आएगा देखे L का क्या होता है 12 और अगर 20 एड करेंगे यह क्या जाएगा 32 32 को कैसे निकालेंगे इसमें 26 गटा दीजिए किना देखे च्छे और 6 किस क्या होता है F यानि L प्लस 20 क्या हो जाएगा ऐसे ही देख लीजिए C का क्या होता है 3 और 8 जोड़ेंगे क्या है 11 और 11 किसके होता है के का यानि C प्लस 8 इकल टू बात समझे बागे यह तो बेसिक था जो हमने पिछले क्लास में पढ़ा था उसी को हम लोग रिवाइज की ठीक है अब ऐसे बता जीए चलिए आर प्लस 20 को आर का कितना होता है 18 और 24 करेंगे तो कितना आज जाएगा 42 आज जाएगा 42 में से 26 आप घटा दीजिए कितना जाएगा 16 और 16 किसका होता है पी का यानि आर प्लस 24 को हम पी लिख सकते हैं ठीक है अब ऐसे ही आज जाएगे आर माइस 24 आर कितना होता है 18 और 18 में से जाएगा यह तो करना क्या होगा हमें सब भी सैट करना होगा इसमें तो यह कितना आ जाएगा 44 अब 44 में से चोगुश घटा दीजिए क्या जाएगा 20 और 20 क्या है वहीं T20 आर माइनस 24 इक्वाल टू टी समझ में आरी बात अब देखें प्रस्ण कैसे बनता है हम उसको देख आपके एक्जाम में जो प्रस्ण आते हैं वो बनता कैसे है उसको देख देख कहने का मतलब क्या है कि हम लोग अब लेटर सीरीज शुरू करने वाले हैं ठीक है लेटर सीरीज अब ये चप्टर है नाम से आता है अब जैसे लेटर सीरीज में कई आएंगे ठीक है लेटर सिरीज मतलब अच्छर स्रेवडी इसके मतलब होता है क्या अच्छर स्रेवडी ठीक है अब देखें प्रशन कैसे बनता है जैसे मानली जी लिखा है क्या question की a b c d e और अगला देदी है box अब आप बताईए ये box में क्या आएगा प्रशन ऐसे आता है अब बताईए हमको a b c d तो याद है हम डिरेक्ट लिख दिंगे क्या आएगा यहाँ पर यफ आएगा लेकिन यह यह आया कैसे जैसे देखें एक नमबर ही होती है एक ठीक है यहाँ से यहाँ जाने के लिए क्या किया गया है plus one सीरेच को ऐसे ही पहचानना है उसके बाद आप लगा लेकिन अब यहाँ से c से d गया है तो क्या किये plus one दी से e गया है यहाँ भी plus one यह निए e से आगे हम जाएंगे तो plus one ही करेंगे और e क्या होता है पांच पांच में जोड़ी है और 6 किसके होता है तो इस question का मतलब यह box में क्या आएगा एफ आएगा ठीक है यह अधर question देखिए आजाए यही question हम change कर देते हैं तो रहन अब अब अधाए जैसे a है b है b है फिर g है तो इसके बाद क्या माले यह box यह इसके बाद लिंग देजिए आप कि अब यहां box बना दीजिए अब आप बताईए कि इस box में क्या आएगा और कैसे आएगा हमने आपको पहले ही बताया है कि अगर आपको numbering याद है a, b, c, d का तो आप बहुत आसानी से इसको लगा लेंगे अगर नहीं याद रहेगा तो परिशानी होगे ठीक है देखिए कैसे लगाएगे सुच पा रहे हैं अब देखिए a से हमने b गया है जब यहां से a का एक होता है b का दो यानी एक जोड़ा गया है ठीक है अब देखिए b से d गया है तो गया क्या क्या है b का दो होता है d का चार यानी दो जोड़ा गया d से g गया है d का चार होता है g का साथ यानी तीन जोड़ा गया है अब देखिए g से k गया है g का साथ होता है k कई गया यानी चार जोड़ा गया है अब K से जब हम आगे जाएंगे, यानि क्या आएगा यह सीरिच, प्लस 5 क्या हो जाएगा, देखें, यहीं ध्यान देना होता है, अब देखें, यहां पर प्लस 1 है, प्लस 2, प्लस 3, प्लस 4, प्लस 5, ऐसी ही चद्व जाएगा, तो के का क्या होता है एक ग्यारा और पांच हमें जोड़ना है तो सोला किसका होता है तो इस खाली अस्थान में पी इसका उत्तर होगा बात समझ में आ रही है कुछ कुछ पल्ले बढ़ रहा है देखिए ऐसे ही प्रस्म आएंगया आए आगे देखते हैं एक क्वेस्टन और यहां नीचे लिखते हैं फिर आगे बढ़ेंगे इसमें देखिए क्वेस्टन यह है कि यह है देखिए हम आभी सिंपल सिंपल कोशन आपको खुद ही समझा रहा है लिख करके फिर आपको पेपर वाले जो क्वेस्टन आते हैं उसको लाएंगे तो आप उसमें लगए ठीक है ए हमाली चाहिए अब यह बी है ठीक है यहाँ पर डी है ठीक है और यहाँ पर यज ठीक है इतनी बाद आपको समझे में आ गई देखिए यह क्या है यह अच्छ है ठीक है अब इसके बाद यहाँ पर देखिए दो खाली हमने छोड़ दिया दो ब्रेकेट आपको दोनों को भरना है अब बता यह कैसे बरेंगे यही जो नीचे हमने नंबरिंग का जो पैटर्न आया है अगर यह आप समझ जा है तो बहुत आसानी सब बता देखिए अब देखिए अब देखिए यह का आठ होता हिए अबद देखिए यह का आठ होता ही है और आप जोड़ यह 16 यानि पहला जब आप आपका पी अब इसके आगे आजाएगे यहाँ प्लस 16 अब देखें पी का 16 खुदी होता है और 16 इसमें एड़ी करना है यानि 32 अब 32 में से 26 जब घटाएंगे लिए तो 6 ही तो आएगे और 6 किसका होता है ठीक है तो यह है लेटर स जो इस टाइब के क्वेश्चन आपको पूछे जागते हैं समझवारी बात आज यह कुछ और क्वेश्चन देखते हैं पहले इसी पर देखिए इन समयों पर जितना ही क्वेश्चन आप करेंगे आपके लिए बहुत अच्छा रहा है चलिए ए डी फिर जी फिर जे फिर एम यहां पर बॉक्स अब इस क्वेश्चन को कैसे लगाएं बताइए अब देखिए एकी नंबर नीं क्या होती है एक होती है और हम कहां गया है 4 यानि क्या क्या है पुलस्थ्री अट किर डी का चार होता है और जी हम गयए है यानि यहां भी प्लस 3 हमने add कि अब देखे जी का साथ होता है और जे का 10 यहां भी हमने प्लस 3 अब ऐसे ही यह series आपकी प्लस 3 प्लस 3 होती जाए यहां भी प्लस 3 होगा यहां का 13 होता है और यह 3 जोड़ेंगे तो 16 हो जाएगा 16 किसका होगा प्लस 3 प्लस 3 कहीं आपको प्लस 4 मिल जाएगा प्लस 5 इस तरह से ठीक है अभी देखे अब देखे इस बॉक्स में क्या है ठीक है पहले बाद है अब इसके लिए क्या करेंगे अब देखे पी का कितना होता है सोला आर का अठारा वी का बाइज बी का दो दो होता ही है और जे का दस लेकिन अब देखे यह क्या किया है अब दिखे यहां पर क्या किया गया है और हम 28 भी तो लिखे है बी को और यहां पिर क्या होगा प्लस एट और 28 अर्च 36 यानि यह 36 हो जाएगा और इसमें प्लस 10 हमें करना है यह क्या जाएगा यहां पर अब 46 किसका है बताईए 46 तो किसी का नहीं लेकिन इसमें 26 घटा देंगा और क्या मिलेगा हमें 20 और 20 क्या है वहीं प्रफराइटी मैच यानि इस बॉक्स में प्रफराइगा अब देखे यह तो लेटर स्रीज है इसके बाद जो अग नंबर शिरीज आएगा यह भी सभू क्यों किया जाएगा आपर कैसे आएगा अभी तो यह सिंगल सिंगल लेटर का चल रहा है इसके बाद अब डबल का तो थोड़ा थोड़ा लेवल बढ़ता जाएगा चलिए इस क्वेश्चन को आप बताईए यह क्या है W क्या होता है 23 आपको याद होना चाहिए देख लीजिए ती क्या है 20 मैच यन क्या है 14 ती क्या है 5 और यस क्या है 19 अब अगला क्या आएगा और देख डबलू से जब हम टी गए है यानि माइनस 3 की है ती से जब यन गया है तो क्या क्या है माइनस 6 क्या है माइनस 6 की है अब देखिए यहां से यहां गया यानि यन से जब ई गया है तो माइनस 9 की है ठीक है अब जब ई से हम यस जाएंगे अब देखिए पैटन क्या है 3,6,9 या 12 माइनस 12 हो जाएगा अब देखिए ई का तो 5 होता है ली 5 ते तो यह 12 जाएका तो इसमें हम क्या करेंगे 26 shaping is 5 कि किनले गए 31 कि तो में 31 थे 12 नूदा तत्याइगा तो क्या झायोग तो इंद क्या थे 12 तो यह साया है उपर हमने अपो क्यों क्यों तो क्या begin a यहां पर काम क्या कर रहा है इसलिए हम पहले आपको यह कराए है कि माइनस सम्थिंग वी प्लस वी टी प्लस टी आर माइनस चौदा ठारा तेरा जो भी सम्थिंग कराए गया है अब देखे उसी का तो क्यों यहां हो रहा है इसलिए था हमने आपको कहा है कि इसको कर लीजे लेगिन इसके अप्यों अभी कुर्शन में आगे होगा अब देखें पैटर्न क्या कहता है तीन छो नौ बारा यानि यहां से यहां जाने के लिए मैं पंद्रह माइनस करने होगा क्या करने होंगे 15 माइनस अब देखें यहां पर नियम क्या लगेगा यस माइनस 15 यह कितना होता है 19 मैंसे 15 जाएगा यानि 4 और 4 किसके आउता है टी यानि इस बाक्स में आ गया दी इसका क्यों हुआ है अब देखें एक्जाम में यह सब लिखने के जिरूत नहीं है आप यहां पर अभी हम सीख रहे हैं तो एक एक चीज को लिख रहा है ठीक है चलिए अगला क्वेश्चन है इसको देख लीजिए अब देखें नम्बरिंग याद है परें नम्बरिंग लिखे चलिए डबलू का 23 टी 20 यन 14 बी का 2 बी का 4 देखें यहां पर पैटर्न कुछ यह चार लिखना रहे है देखें उस तो यहां चेंजिंग हुई है अब देखें यहां पर क्या किया गया माइनस 3 माइनस 6 और यहां क्या गया है माइनस 12 तो दूनी 12 यहां से यहां जाएंगे मैनस चोगीस है अब यहां से यहां जाएंगे मैनस और तालिस कि आजेए मैनस और तालिस आजा अब बताई किर जोड दें तीस मेंसे भी नहीं बढ़ा फिर छब जोडाएं 56 हो गया यान 56 में से और 40 बढ़ जाएगा तो क्या आजाएगा आठ और आठ क्या होता है यानि इस बाक्स में यह जाएगा तो यह रहा आज का सेशन देखिए ज्यादा लंबा सेशन नहीं रहेगा ठीक है वही एपरॉक्स आदा गड़ता यह उसे कम ही रहेगा ठीक आदा गड़ा रहेगा ठीक ताकि आपको समझने में भी दिक्कत ना है ठीक और आप आसानी से इसको कर ले जाएगे ठीक है चलिए अब देखिए यह भी सीडी जो हम लोग बच्पन में पढ़े थे उसी को तो पढ़ रहा है नम्बरिंग लिख रहा है ठीक फिस तीन के पढ़ना है चार तक हम लोग पढ़े चार चार लेटर के सीरीज तक पढ़ेंगे मैक्सिममम आप किसी भी एग्जाम में रिजमी के क्वेश्टन चार से ज्यादा नहीं है ठीक है चार तक ही आता है ठीक और अब देखिए आप अगर मालियक पेट का एग्जाम हम हों उसमें भी यह इखिए अभी अगेश्टन आप आपको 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 समझ माया होगा देखिए यह यह वी चैलिए बज्बन को याद करते हैं और यह वी चीविक पढ़ते हैं अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्स्क्राइक परिए और आपना दोस्तों को इस वीडियो को लाइक से जरूर करें, ठीक है, थैंक्यू बेरी मच्च, थैंक्स पर वाचिंग, मिलेंगे नेक्स क्लास में, जाएंगे